हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम इस चैप्टर का जो है सेकंड चैप्टर जो हम पढ़ रहे थे the fairy in the purple, इसका जो है लास्ट पार्ट पे पहुँच गए हैं। हमने लास्ट टाइम पे यहाँ तक पढ़ लिया था इसको, देखिए गोर्जियस ड्रेस तक पढ़ लिया था, ठीक है। तो इसकी कहानी ऐसी थी कि इसको जो सबसे छोटे वाला जो प्रिंस होता है उसको थोड़ी सी बंदर जैसी शक्ल की जो लड़की है, यानी कि जो उसकी पत्नी है वो मिलती है, जिससे वो खासा नाराज़ रहता है उसकी उसकी शक्ल को देख करके वो सुंदर नहीं लगती उसे। उसके बाद काफ़ी उसकी मदद करती है। उसके बाद जो है राजा के पास जाना होता है, तब वो इस तरीके से अपना जो रूप चेंज कर लेती है। उसके बाद क्या होता है, आगे बढ़ते हैं इसको। तो she was a fairy of medium stature, जैसे ही उसने अपना रूप बदला तो बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रही थी। Dressed in a well fitting dress of silk ornament with the design of the most exquisite taste. सबसे सुंदर जो है डिज़ाइन की उसने ड्रेस पहनी हुई थी पर्पल कलर की। Her dark hair were dressed in a plait and decorated with the pearls of the first water. ऐसा लग रहा था कि उसकी जो बाल हैं वो बिल्कुल ऐसे लहरा रहे थे, नदी का पानी जैसे लहरें नहीं लहराती हैं वैसे लहरा रहे थे। Her features were regular, her nose straight, the curve of the upper lip carefully drawn, expressive modesty, expressing modesty, and her chin uh, well shaped, her hands were especially beautiful. She had a ring on one uh, finger which increased her beauty tenfold. तो उसके जो अपर लिप्स था वो बिल्कुल परफेक्ट, यानी कि जो उसका जो नैन नक्श थे वो बिल्कुल एक सही स्थिति में आ करके उसको बहुत ज़्यादा सुंदर बना रहे थे। उसकी हाथ भी बहुत ज़्यादा सुंदर हो गए थे और उसके हाथ में एक अंगूठी थी जो उसको और भी ज़्यादा सुंदर दिखा रही थी। Above all her eyes were big and attractive. She was the model of the perfectly perfect earthly beauty. तो उसकी आंखें जो बड़ी बड़ी थी, इसका मतलब ये हुआ कि वो इस इस वक्त पे धरती की सबसे सुंदर लड़की या औरत लग रही थी, ठीक है। When her husband saw her as she really was, he wanted to burn her skin to live happy happily, एक minute, skin to live live happily with her. तो उसकी स्किन को जो है वो जलाना चाहता था, दूसरी स्किन को, कि जो उसकी स्किन जो उसने उतारी थी उसको जलाना चाहता था, और कि ताकि इस जो नई लड़की है इसने जो स्किन उतार के अपनी मेन पोशाक में या फिर मेन इसमें नए नेक्स्ट में आई है उसके साथ रहने को मिले मेरे को। But the way of God are inscrutable. Inscrutable क्या होता है? रहस्यमय, ठीक है। तो गॉड के यानी कि भगवान के जो रहस्य थे वो तो अलग ही थे। Man's desire is never completely satisfied, आदमी की डिज़ायर कभी भी सेटिस्फाई नहीं कर सकते। Bear burn the skin, skin को उसने जला दिया। She smelt the odour of the burning skin and fled from the house to her palanquin. उसने जो है जलती हुई स्किन को स्मेल किया, इस, इस रानी को स्मेल आई और वो उड़ करके प्लैंक्विन में, अपने प्लैंक्विन में चली गई। प्लैंक्विन क्या होता है? प्लैंक्विन होता है पालकी, जिसमें राजा रानियों को लेके जाते हैं ना, वो पालकी सी होती है, उसमें चली गई। Telling the carriers to walk on. Carriers क्या, वो जो पालकी को उठा के ले जाते हैं ना जो लोग, उनको कहा कि चलने के लिए कहा उसको, ठीक है। Before they had gone far she slipped out unperceived. और जैसे ही वो थोड़ी सी दूर गए, वो किसी को दिखे बिना गायब हो गई वहाँ से। Bir was happy at what he thought was the success of his venture, but when he lifted the curtain of uh, palanquin to look at the transfer transformed wife, he found she was not there. तो बीर इस चीज़ को देख करके हैप्पी था कि अब तो बहुत ही सुंदर जो है लड़की हो मिल गई मुझको इसके रूप में। और उसने जैसे ही पालकी का वो पर्दा उठाया कि हाँ देखता तो हूँ, तो उसने देखा कि वहाँ पे तो कोई नहीं है, पालकी बिल्कुल खाली है। प्लैंक्विन को पालकी बोलते हैं, ठीक है। अगर किसी को नहीं पता तो इसको मार्क करके आप लिख लेना पालकी, ठीक है। Palanquin to look his transform he found there was no way, ठीक है। At this he fell into a swoon, और इस पर वो क्या है थोड़ा सा उससे चकरा गया। When he came to his senses he found that he was helpless and without a companion. और जैसे ही उसको थोड़ा होश आया तो उसने देखा कि हाँ वो बिल्कुल हेल्पलेस, बिल्कुल ही उदास सा हो गया, विदाउट अ कंपेनियन। कंपेनियन होता तो साथी, बिना किसी साथी को उदास सा हो गया। He wanted his wife and could not endure his her absence even for a short time. वो अपनी पत्नी को चाहता था और उसकी एब्सेंस, एब्सेंस क्या होता है, उसकी जो नामौजूदगी है, ठीक है, उसका ना होना जो है उसको बहुत परेशान कर रहा था, बिल्कुल छोटे टाइम के लिए भी। Thinking that life without her was not worth living, कि उसके बिना ज़िंदगी जीना बहुत ही मुश्किल होगा और कोई काम की नहीं है। वर्थ लिविंग होता है क्या, वर्थ यानी कि लायक, और नॉट यानी कि बिना लायक, मतलब कि लायक नहीं है, जीने के लायक नहीं है उसके बिना लाइफ जो है मेरी। He thought the bearers might have stolen her away and had them beaten and whipped, but to no purpose. तो उसने सोचा कि कहीं जो ये दूसरे लोग हैं जो इसकी पालकी ले जा रहे थे, कहीं उन्होंने तो नहीं उसको चुरा लिया या फिर किडनैप कर वगैरह कर लिया है, तो वो उनको पीट देता लेकिन कुछ का, काम नहीं आता वो। When he could not find her he sent out barefooted for jungle in search of her. After several days journey he reached a place where a sadhu lived. तो जैसे ही उसको नहीं मिली तो वो जंगलों में चला गया उसको ढूंढते हुए कि कहीं तो कहीं नहीं मिलेगा, उसको ढूंढते हुए इधर उधर भटकने लगा और बाद में जा कर के उसे एक ऐसा ये साधु मिला। अ, तो वहाँ पे he served this sadhu for some days. One day the sadhu asked him his object. तो उसने कई दिन सेवा की उसकी, साधु की। उसके बाद साधु ने पूछ लिया, हाँ भाई क्या दिक्कत है तुझे, क्या चाहिए? तो he relate he related the whole story at the end.
तो उसने सारी राम कथा अपनी जो सुना दी कि मेरी बीवी ऐसे गायब हो गई है। तो he asked the sadhu about his wife and how could he find her again. This sadhu, तो उसने पूछा कि मैं कैसे अपने पत्नी को मिल सकता हूँ, मतलब कि मैंने उसे खो दिया है, कैसे मैं उसे दोबारा पा सकता हूँ। तो इस पर क्या हुआ, the sadhu told him that his wife was at that time in a place from which it would be difficult, almost impossible to get her back without the sadhu's help. Bir begged him for help, which the sadhu after many uh, entreaties promised to provide. तो साधु ने कहा कि अब तो वो ऐसी कंडीशन में पहुँच गए जहाँ उससे मिलना जो है मुश्किल है, आप नहीं मिल सकते। लेकिन बीर जो उसके कदमों में पड़ गया और गिड़गिड़ाने लगा कि मुझे मिलना है, आप प्लीज़ आप मेरी मदद कीजिए किसी भी तरीके से। तो लास्ट में जो है साधु मान जाता है उसकी मदद करने के लिए। अब आगे क्या होता है, the sadhu told Bir that his wife was far away in the land of fairies. तो साधु ने बताया कि जो उसकी वाइफ है ना वो बिल्कुल परियों के किसी एक जगह पर है जहाँ पे परियां रहती हैं, ठीक है। If Bir got supported by two bricks, एक minute, if Bir got there he would find his wife lying on a Persian carpet with her head and feet supported by two bricks. तो उसने कहा कि अगर तुम वहाँ पे पहुँच जाते हो किसी भी तरीके से तो आप तुम्हें जो पत्नी अपनी मिल जाएगी जो कारपेट पे लेटी हुई है, सपोर्टेड बाय टू ब्रिक्स, दो ईंटों के बीच में, ठीक है। He should first lift her and reverse her position to that her head would be on the brick that had been under her feet, under her feet and her feet on the brick that had been under her head, ठीक है। तो उसको सही पोजीशन में लेके आना पड़ेगा। उसकी जो गर्दन है वो बिल्कुल ईंट के नीचे नीचे की तरफ पड़ी हुई है और उसकी जो टांगें हैं वो बिल्कुल ईंट के ऊपर की तरफ पड़ी हुई है। तो आपको सही पोजीशन में उनको लगाना होगा निकाल करके, तब आपकी जो वाइफ आपको मिल सकती है। Then she would be restored to her previous state and would immediately recognise recognise him, ठीक है। तो उसने कहा कि इस तरीके से ही आपकी जो वाइफ है, रिस्टोर्ड क्या होता है, रिस्टोर्ड होता है बहाल होना या वापस उसी पोजीशन में आना जिस पोजीशन में कोई चीज़ पहले थी, तो वो उसी पोजीशन में आ जाएगी जैसे पहले थी। आपको ये काम करना होगा। After this he should mount his horse with her and make his way as rapidly as possible to hermit's hut, first putting a little cotton in both of her his ears so as not to hear the sweet enchanting melodies of the fairies. तो वहाँ पर जैसे ही आपको वो मिल जाए और ये सारे काम आप कर लो तो आपको अपने घोड़े पर बैठ करके, एक घोड़े पर बैठ करके जितना तेज़ी से हो सके उतना तेज़ी से वहाँ से निकलना है आपको, ठीक है। और अपने कानों में रुई डालनी नहीं ताकि आप जो परियाँ जो गाना गाती रहती हैं, मेलोडी सुंदर सुंदर संगीत गाती रहती हैं, उनके जो चक्कर में ना पड़े, क्योंकि बहुत सुंदर गाती हैं और जिससे कि मोहित होकर के आप उनके वश में हो सकते हो। मेरे पास आना है, हर्मिट्स हैट होता है, मेरे पास आना है, ठीक है, हर्मिट्स हैट। उसके बाद the fairies would follow him, pull him to pieces, but when they drew near the should near he should throw behind him the contents of one of the packets of the powder the sadhu would give him. तो आपका जो है परियां जो है पीछा करेंगी, आपको उसको ले जाने नहीं देंगी, आपको रोकेंगी। तो आपको क्या करना है, मैं आपको एक पाउडर दूंगा जिस जो आपको जैसे ही वो आपके करीब पहुंचे आपको पकड़ने के लिए आपको वहाँ छिड़क देना है, ये आपकी मदद करेगी। During this during this he should keep his horse at full gallop. Gallop होता है फुल, यानी कि फुल स्पीड पे, तेज़ी से, तेज़ रफ्तार पे आपको रखना है अपने घोड़े को। When the fairies approached again he should throw the second packet of the powder which would raise a great sandstorm and uh, darken the air. ठीक है, और जैसे ही वो दोबारा करीब आए तो आपको वो पाउडर का सेकंड जो पैकेट है वो छिड़का देना है, जिससे कि एक ज़ोर की जो है आंधी आ जाएगी हवा में। One by one he should throw the remaining five packets which would cause molesting heat and fire. तो आपको एक के बाद एक जो है पाउडर के जो छिड़कता रहना है, जिससे कि हीट और मतलब ये आग लग जाएगी, कभी पानी आ जाएगा वहाँ पे, कुछ कुछ हो जाएगा। With this instruction Bir proceeded to land of the fairies where he found his wife lying on the Persian carpet as the sadhu had said. He return with her. तो उसने वही सारा काम कर दिया वहाँ पहुँच करके जो उसने जो साधु ने बताया था। उसके बाद pursued by the fairies but was saved by the powder. तो परियों ने उसका पीछा भी किया लेकिन उसने अपने आप को बचा लिया किसी भी तरीके से पाउडर का इस्तेमाल करके। When he reached the sadhu again he thanked him for help and sadhu in return told him to go home with his wife and live happily. This they did and after some years God bless them with a son. तो जैसे कि साधु के पास पहुंचे तो साधु ने उनको आशीर्वाद दिया कि हाँ अब तुम्हें अपनी पत्नी मिल गई है और तुम इसके साथ जो है अच्छे से रहो, रहोगे, सुख शांति से, खुशी जीवन अपना जियोगे। उसके बाद थोड़े साल बाद उनको जो है भगवान से कृपा मिलती है, उनको एक बेटा पैदा हो जाता है। तो ये जो स्टोरी थी ये आज हमारा कंप्लीट हो गया सेकंड चैप्टर। और ये वर्ड मीनिंग है, आई गेस ये वीडियो लंबी हो गई है तो वर्ड मीनिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा, ठीक है।
या फिर मैं ऐसा करता हूँ, इसकी एक फ़ोटो क्लिक करके आपको शेयर कर दूँगा, ठीक है? आप ये वर्ड मीनिंग अपनी कॉपी में लिख करके मतलब कि व्हाट्सएप पे शेयर करना। ओके।